दोस्तों, आज अपने ये समझेंगे कि MASTECH कंपनी का शेयर प्राइस ऑलमोस्ट 12 परसेंट एक दिन में क्यों गिर गया after declaring the quarterly results. और साथ साथ ये भी समझेंगे कि अपने को वेदर इस कंपनी में इन्वेस्टेड रहना चाहिए और खरीदना चाहिए शेयर्स या यहाँ से निकल जाना चाहिए। तो सबसे पहले अपने कंपनी का फाइनेंशियल्स देखते हैं। अब देखिए 2015 में कंपनी का सेल्स था करीबन हजार करोड़, जो अब सात साल बाद it has double to 2000 crore, तो पूरा डबल हो गया in the last seven years. पर देखिए आप बोले कि इसमें क्या खास बात है, सेल डबल हो गया सात साल में, not a big deal. But big deal ये है कि इसका नेट प्रॉफिट, इसका पैट हैज इंक्रीज मल्टीफोल्ड। 2015 में पैट यानी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स इसका था 18 करोड़ और आज के दिन इसका 276 करोड़ रहा है। अब आप कैलकुलेट कर लो, ऑलमोस्ट 15 टाइम्स का बढ़ोतरी हुआ है in the profit after tax. इसलिए आप देखोगे शेयर प्राइस भी 2015 को 400 था और आज के दिन 2800 है, तो 7 टाइम्स इंक्रीज हुआ है इन द लास्ट 7 इयर्स। तो it has been actually multi bagger, सात गुना आपको रिटर्न मिला है केवल सात साल में। और जैसे आप सेल्स फिगर देख रहे हो, 2015 को 1000 करोड़, फिर 2016 को 500 करोड़, पूरा आधा हो गया। 2017 को भी 560 करोड़, 2018 को 800 करोड़ और 2019 को 1000 करोड़ और फिर आज के दिन 2000 करोड़। तो बेसिकली 2019 से 2022 में पिछले तीन साल में डबल हो गया इसका सेल्स। और यहाँ जैसे नेट प्रॉफिट भी देख रहे तो 2015 को 18 करोड़, फिर 2016 को 14 हो गया क्योंकि ऑब्वियसली सेल्स भी डाउन था तो नेट प्रॉफिट भी डाउन था। फिर आपका 2017 को 32 करोड़, 2018 को 70 करोड़, 2019 को 100 करोड़, फिर 2020 को 100 करोड़, पर फिर 2021 को सीधा डबल हो गया इसका पैट, मतलब 100 करोड़ से सीधा 200 करोड़ हो गया और आज के दिन 280 करोड़ है, मतलब अगेन ऑलमोस्ट 40% का इंक्रीमेंट हुआ है then the last year. तो पिछले 2-3 साल में इसका both sales and net profit has increase drastically. Actually देखा जाए इसका सक्सेस स्टोरी शुरू हुआ है फ्रॉम मार्च 2020। अब आप सोच रहे कि ये तो उल्टा ही बात हो गया, उस समय तो stock market क्रैश हुआ था और वो सही बात है, मार्च 2020 तक तो इसका शेयर प्राइस करीबन 400 के आसपास ही लटक रहा था। एक्चुअली देखा जाए पिछला सात साल में सात गुना नहीं बढ़ा है, पिछले दो साल में सात गुना बढ़ा है। कंपनी को ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो देखिए 2015 को केवल 5% था, 2016 को 3%, 2017 को 8%, 2018 को 12%, 2019 को 13, 2020 को 15 और आज के दिन 21% है। तो देखिए बढ़ते गए इसका ओपीएम मार्जिन। तो देखिए ओपीएम मार्जिन बढ़ने से बहुत बड़ा फर्क पड़ा है और आप देख रहे हो पांच परसेंट से इक्कीस परसेंट, मतलब चार गुना बढ़ा है just in the OPM margin, which is fantastic. और इसके पीछे सबसे बड़ा कारण था कि 2019-20 को ये इवोसिस कंपनी जब एक्वायर की, अब ऑलमोस्ट वो 50% ऑफ इस बैलेंस शीट था, काफी बड़ा कंपनी था इसका बैलेंस शीट के हिसाब से, पर तभी भी एक्वायर की कंपनी को लगा कि इससे काफी फायदा होने वाला और एक्चुअली काफी फायदा हुआ कंपनी को। एक तो 500 एक्टिव क्लाइंट्स मिले, ऊपर से करीबन 1200 और उनको ग्लोबली क्लाइंट्स भी मिले। सबसे बड़ा बात है कि क्लाउड माइग्रेशन सर्विस का नो how company को मिल गया। ऑपरेशंस का बात करें तो कंपनी का प्राइमरी रेवेन्यू तो यूके मार्केट से आता है और यूरोपियन मार्केट से, mainly UK market, almost 70% of the revenues इसका वहीं से आता है। अब बाकी कुछ नॉर्थ अमेरिका यूएस से आता है, टोटल ट्वेंटी ऑड परसेंट। कंपनी का revenue is highly concentrated on UK market.
और यूके मार्केट में भी गवर्नमेंट का स्पेंडिंग के ऊपर काफी कंसंट्रेशन है। इनफैक्ट इसका रेवेन्यूज फ्रॉम यूके मार्केट में भी उसका भी अराउंड 60 टू 70% गवर्नमेंट स्पेंडिंग से आता है। गवर्नमेंट स्पेंडिंग मतलब सब डिपार्टमेंट में आ गया, जैसे पुलिस हो गया, डिफेंस हो गया, फिर उसका एनएचएस इंप्रूवमेंट हो गया, तो ये सब डिपार्टमेंट्स में बेसिकली स्पेंडिंग होता है और कंपनी को फायदा होता है। तो यहाँ आपको ये देखना है, हमेशा ट्रैक करना है इस कंपनी के लिए कि यूके का स्पेंडिंग, यूके गवर्नमेंट का स्पेंडिंग कैसा रह रहा है। अगर वो अपना स्पेंडिंग में कटौती लाए तो कंपनी का revenues will be also impacted, उसका प्रॉफिट्स भी इंपैक्ट होगा। इसलिए कंपनी अब ट्राई करे डाइवर्सिफाई करने का, नॉर्थ अमेरिका मार्केट के उसको भी ट्राई करिए और डाइवर्सिफाई करने का, वहां से और ट्राई करिए बिजनेस लाने का। It's not easy, you see, it take some time. तो देखिए कंसंट्रेशन कभी कभी फायदा भी होता है, कभी कभी नुकसान भी होता है। अब हुआ क्या, कंपनी पहले बोल दी थी पिछले कॉन कॉल में कि भाई कंपनी का ये क्वार्टर इतना अच्छा जाने वाला नहीं है क्योंकि गवर्नमेंट का स्पेंडिंग थोड़ा लो होगा, कंपनी बता दी थी। पर ऐसे रिजल्ट इन्वेस्टर सोचे नहीं थे, इसलिए काफी गिर गया प्राइस। और वैसे देखा जाए तो रिजल्ट इतना खराब नहीं है, but investor is expecting better results, और सिंस वो रिजल्ट्स कंपनी नहीं ला पाई इसलिए शेयर प्राइस काफी गिर गया। बट स्ट्रक्चरली कंपनी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए लोग बात कर रहे हैं अट्रिशन रेट का, बहुत हाई अट्रिशन रेट है, क्या होगा नहीं होगा, ऑलमोस्ट सत्ताईस सत्ताईस परसेंट अट्रिशन रेट ही है। मैं बता दूं और कंपनीज भी और आईटी कंपनीज में भी इतने हाई अट्रिशन रेट है, मतलब जनरली 20%, 15 टू 20% तो नॉर्मल बात है। 20% एवरेज तो हर आईटी कंपनी में रहता ही है जनरली। इन्फोसिस वगैरह में भी अभी 24-25% रहता है अट्रिशन रेट। तो ऐसा बात नहीं कि this is the only company with such high attrition rates. और इसका पीछे सबसे बड़ा कारण है कि इनफैक्ट मेरे एक जन से बात हो रहा था जो कॉग्निजेंट में काम करता है, वो जस्ट आस्किंग कि कितना हाई अट्रिशन रेट है क्यों आखिर, तो कह रहा था कि भाई ऑब्वियस है ना, अब क्या कि हमेशा कंपनी पोच करती रहती है दूसरा को, उसके पीछे सबसे बड़ा कारण है कि उस कंपनी से भी एम्प्लॉय जाते रहते हैं तो उनको भी नए लोग चाहिए होते हैं। तो बोलते हैं कि जब कंपनी से एम्प्लॉय जाती है और नया एम्प्लॉय आता है तो कंपनी को ट्रेन करने में काफी पैसा लगता है, काफी समय लगता है। कोई भी कंपनी नहीं चाहती कि एम्प्लॉय जाए, बट क्या ना कि एम्प्लॉय को जब दूसरा कंपनी मच बेटर पैकेज दे देता है तो their employees leave the company for the other company. Basically shuffling चलते रहता है। अब देखिए एम्प्लॉयज को बेटर सैलरी चाहिए, they go to other companies, sometimes even for the work environment they go to other companies. Generally it is because of the pay package. और बहुत से कंपनीज ऐसे भी होते हैं जो दिखता है कि एम्प्लॉयज बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा डिलीवर कर रहे हैं, तो दे कीप देम। यहाँ के एम्प्लॉयज बोल देते कंपनी को कि भाई मुझे दूसरी कंपनी से 50% की इंक्रीमेंट मिल रहा है, वहां से मुझे 50% बेटर पे पैकेज मिल रहा है, तो कंपनी बोलते चलो हम ही आपको दे देते हैं, आप यहीं रहो, why go to other company. In fact since attrition का बात ही चल रहा है तो बता दो कि एचसीएल, विप्रो, इन्फोसिस, इन सब का अट्रिशन रेट 20% से ऊपर है। इनफैक्ट इन्फोसिस का तो 26% है, अब MASTECH का अराउंड 28% है। MASTECH का मच हायर रहा इस क्वार्टर में देखा जाए attrition rate, that shouldn't have happened, 20% is still on a higher side, पर ऐसा भी नहीं कि इट इज वेरी हाई। जो मैं बताना चाहूंगा इट्स नॉट दैट हाई जितना लोग सोच हो, जितना लोग पोर्ट्रे कर रहे हैं। दूसरा, सिंस बी टू बी सेगमेंट में यानी बिजनेस टू बिजनेस सेगमेंट में, तो यहाँ के इसके जो बेसिक रेवेन्यू थोड़ा लंपी रहेगा, तो प्रॉफिट्स लंपी रहेगा। और वैसे देखा जाए तो पूरा दिसंबर महीना तो बेसिकली काइंड ऑफ यूरोप में तो जनरली सब मना रहे थे, एंजॉय कर रहे थे, तो वहाँ के ओवरऑल गवर्नमेंट स्पेंडिंग कम ही रहा था। तो ओवरऑल दिसंबर महीना भी इस कंपनी के लिए is not that great, because देखिए अगर स्पेंडिंग ही नहीं होगा फ्रॉम द यूके गवर्नमेंट तो कंपनी के रेवेन्यूज भी आगे बढ़ेंगे नहीं ना। सो ये हमेशा ध्यान में रखिए, देखिए जब हॉलीडे पीरियड होते हैं ऐसा कुछ होता है तो कंपनी का रेवेन्यूज आल्सो इंपैक्टेड। वैसे देखा जाए इसका ऑर्डर बुक खराब नहीं, ऑर्डर बुक सही रहा है। In fact Q on Q growth में भी इसका अराउंड टेन परसेंट रहा है ऑर्डर बुक में। तो ऐसा बात नहीं कि ऑर्डर बुक में कोई बहुत जबरदस्त गिरावट आ गया, ऐसा कुछ नहीं है। अब क्या है ना कि लोग ज्यादा एक्सपेक्ट कर रहे थे कंपनी से, कंपनी उतना डिलीवर नहीं की, इसलिए शेयर प्राइस गिरा है। बेसिकली बात यह है। अब अपने को अगला क्वार्टर में देखना है क्या रेवेन्यू फिगर्स रहता है, क्या इसका ऑर्डर बुक रहता है। अगर इसका रेवेन्यू फ्लैटिश रहता है, इसका ऑर्डर बुक में भी कोई ग्रोथ नहीं होता है, जो मुझे लगता नहीं ग्रोथ मिलने वाला है कि इसको ऑर्डर्स कुछ मिलने वाले कंपनी को, तो कंपनी बोल रही है कि बताएगी, तो आई डोंट थिंक ऐसा होगा। पर अगर वैसा होता है देन डेफिनेटली द Stock का प्राइस माइट गेट डी रेटेड और स्टॉक प्राइस और गिर सकता है। But at the same time अगर कंपनी अनाउंस कर देती कि भाई एक ऑर्डर मिल गया है जो हो सकता है कंपनी अनाउंस करे, तो इसका शेयर प्राइस वापस भागेगा। तो अभी क्या अपने को ट्रैक करना पड़ेगा कंपनी को, बिकॉज देखिए कंपनी का कोई वैल्यूएशन कोई बहुत सस्ता नहीं है, company is not value cheap, तो we have to track how the company is doing in the next three months. दोस्तों आगे बढ़ने के पहले ये बता दूं कि अगर आप मेरा मॉडल पोर्टफोलियो का एनुअल सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आपके पास तीन ऑप्शन है। पहला है रुपीज़ फाइव थाउजेंड में, जहां मैं दस स्टॉक्स के नाम आपके साथ शेयर करूंगा। फिर रुपीज़ सेवन थाउजेंड में, जहां मैं पंद्रह स्टॉक्स के नाम आपके साथ शेयर करूंगा। और फाइनली रुपीज़ टेन थाउजेंड में will be sharing names of twenty five stocks. बाकी डिटेल्स के लिए आप नीचे डिस्प्लेड मेरा ईमेल एड्रेस या फ़ोन नंबर पे कॉल कर सकते हैं। तो यहाँ तो मैं ही सजेस्ट करूंगा कि देखिए शॉर्ट टर्म में तो बोलना बहुत मुश्किल है, पर लॉन्ग टर्म में जिनके पास कंपनी के शेयर्स है वो Hold करके रख सकते हैं। और जो शेयरहोल्डर्स नया इन्वेस्ट करना चाहते हैं इस कंपनी के शेयर्स में, बेसिकली वो एस आई पी कर सकते हैं, थोड़ा थोड़ा खरीद सकते हैं या वेट कर सकते हैं फॉर फर्दर अनाउंसमेंट या फॉर इट्स नेक्स्ट क्वार्टरली रिजल्ट, उसके बाद डिसीजन ले सकते हैं। और फिलहाल बेचने का बाद है तो जिनके पास ऑलरेडी शेयर्स है, आई वोंट से कि you have to Sell it. देखिए शॉर्ट टर्म में तो it might go up, it might go down, पर लॉन्ग टर्म में you don't have to Sell, because company के देखिए फंडामेंटल्स तो इंटैक्ट है, कंपनी स्ट्रक्चरली भी साउंड है, तो ऐसा बात नहीं है कि यू नो कंपनी में कोई मेजर कोई प्रॉब्लम है, ऐसा कुछ भी बात नहीं है। शॉर्ट टर्म में देखिए अगर आपको आप ट्रेडिंग आपको प्रॉफिट करना हो, अगर आपको लगता है कि भाई शेयर प्राइस और गिर सकता है, कर सकता है, तो मे बी अपना बेसिकली प्रॉफिट बुक करके आप थोड़ा इसमें से निकाल सकते हो। अगर आपको टेंशन हो रहा है थोड़ा शेयर्स बेच के you can be tension free, but long term में द स्टोरी इज इंटैक्ट। तो आज का वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करेगा और इसी टाइप के मैं और इंटरेस्टिंग कंपनीज आपके सामने लाता रहूंगा। Thank you very much for listening to me. Bye bye and take care.